हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं आपके पार्टनर्स की करंट energies क्या हैं। रीडिंग फ्रेंड्स मैक्सिमम रीडिंग्स की तरह टाइमलेस है, जनरल है, कलेक्टिव है, तो जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। ओपनली ओपन माइंड के साथ ही चेक करना, जो रेजोनेट करे उसे रख लेना, जो ना रेजोनेट करे उसे आप जाने देना। ज़्यादा क्लैरिटी के लिए फ्रेंड्स आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हैं, जिसकी डिटेल सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ईजिली आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पर एंड अवेलेबल स्लॉट पर अपना सेशन बुक करा सकते हैं। Without much further ado friends, let's get start. Please universe बताएं मेरे प्यारे प्यारे ब्यूटीफुल से व्यूअर्स के प्यारे प्यारे पार्टनर्स की current feelings क्या हैं उनको लेकर। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। फ्रेंड्स, जब मैं कार्ड्स को शफल कर रही हूँ, वीडियो को लाइक करें, पॉजिटिव energies को एक्सचेंज करें। ओम नमः शिवाय। फाइव ऑफ वैंड्स की energies है। जब मैं कार्ड्स को शफल कर रही थी तो भी फाइव ऑफ कप्स की energies आ रही थी। तो इस टाइम ना आप लोगों का रिश्ता काफ़ी नाजुक दौर से गुजर रहा है। काफ़ी ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो रही हैं, मल्टीपल लोगों का इन्वॉल्वमेंट कनेक्शन में आ चुका है, मैनिपुलेट कर रहे हैं, इस कनेक्शन को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रांग हैं। आप में से कुछ लोगों के लिए ऐसा भी लग रहा है कि आपके पर्सन को हाल फिलहाल में कोई और पसंद आ गया है या आ गई है, जिसकी वजह से वो आपसे उखड़े उखड़े से और परेशान से रहने लगे हैं। प्यार तो ये आपसे भी काफ़ी करते हैं, लेकिन स्टिल, लेकिन स्टिल होता है ना कि समटाइम किसी की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान चला जाता है, वो वाइब्रेशंस कुछ लोगों के पर्सन की बहुत स्ट्रांग आ रही है। अगेन ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन दो लोगों में या दो सिचुएशन में कंफ्यूज्ड हैं, किसकी माने किसकी ना माने, किसके अकॉर्डिंग चलें किसके अकॉर्डिंग ना चलें, किसको रिजेक्ट करें और किसको सेलेक्ट करें। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ये पर्सन यही सब सोचते रहते हैं, लेकिन किसी डिसीज़न तक नहीं पहुंच पा रहे।
ऐसी एनर्जी भी आ रही है फ्रेंड्स कि आप में से बहुत सारे लोगों का कनेक्शन ऑनलाइन बिल्डअप हुआ हो। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी लग रहा है कि आप लोगों का एज डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है एंड वहीं कुछ लोगों के लिए ये भी स्ट्रांगली फील हो रहा है कि आप लोग ड्यूरिंग ट्रैवलिंग मिले हों, किसी बीच पर मिले हों, किसी होटल या रिजॉर्ट में मिले हों या किसी फैमिली गेट टुगेदर में मिले हों। ये वाइब्रेशंस ना काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। फ्रेंड्स, अगर मैं जोडियक्स की बात करूं तो यहाँ पर कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, ये जोडियक्स यहाँ पर बहुत इम्पॉर्टेंट और बहुत प्रोमिनेंट है। हो सकता है आप दोनों ही वाटर साइन से डील कर रहे हो। इसके अलावा कुछ और जोडियक्स हैं जो इम्पॉर्टेंट हैं, वो हैं यहाँ पर Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius and Virgo energy. Yes, ये energies भी यहाँ पर काफ़ी प्रोमिनेंट एंड इम्पॉर्टेंट हैं। फ्रेंड्स, मैं स्ट्रांगली यहाँ पर जो energies फील कर पा रही हूँ वो ये है कि आप लोगों के पर्सन आपको प्यार करते हैं, आपके लिए फीलिंग्स भी रखते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या हो रही है इस टाइम, या तो आपके पर्सन ना दो सिचुएशन या दो लोगों में कंफ्यूज्ड हैं, या फिर आपकी उनसे इन, इन दिनों में नहीं बन रही है। क्यों? क्योंकि वो फैमिली की ज़्यादा सुन रहे हैं या किसी और रोमांटिक पर्सन की तरफ उनका अटेंशन ज़्यादा है। वैसी वाइब्रेशंस यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग आ रही हैं। I don't know कितने लोगों से ये रीडिंग रेजोनेट कर रही है। अगर आपसे कर रही है तो कमेंट बॉक्स में प्यारे प्यारे हार्ट सेंड करके मुझे ज़रूर अपडेट करें। फ्रेंड्स, मैं ये भी स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ यहाँ पे कुछ नंबर्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट एंड प्रोमिनेंट हैं एंड ये नंबर्स हैं five, fourteen, twenty three, three, twelve, twenty one, thirty, two eleven, twenty nine, twenty, four twenty two, thirteen and thirty one. Friends, यहाँ पे ये भी लग रहा है आप में से बहुत सारे लोगों को angel numbers double two double two, double one double one, eleven eleven, triple two या फोर टाइम्स टू ऐसे एंजल नंबर्स काफ़ी ज़्यादा दिख रहे होंगे। इफ़ येस आपको एंजल नंबर्स दिख रहे हैं तो thank you universe comment box में ज़रूर लिखें। तो यहाँ पर एंजल्स आपको कहना चाहते हैं कि थोड़ा सा पोज ले लो, थोड़ा सा ठहराव ले लो, ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स, लड़ाई झगड़ों में मत पड़ो, खुद को बैलेंस करो एंड इस कनेक्शन को भी बैलेंस करने की कोशिश करो, लेकिन go with the flow. Anxious होने से, परेशान होने से, एक दूसरे को ब्लेम करने से, कंप्लेन देने से कुछ भी हासिल नहीं होगा।
ऐसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रांग हैं। current feelings की फ्रेंड्स अगर हम बात करें, जैसा कि ऑलरेडी वीडियो में आप सब देख रहे हैं, आपके पर्सन ना लड़ाई झगड़े और आर्ग्यूमेंट से काफ़ी परेशान और डिसअपॉइंटेड हो रहे हैं, क्वाइट कंफ्यूज्ड भी हो रहे हैं कि क्या करें और क्या ना करें। आपको लेकर इमोशनल भी हैं। कुछ लोगों के लिए ऐसी वाइब्रेशन भी आ रही है कि आपके पर्सन आपके कनेक्शन से एक पोज लेना चाहते हैं एंड कुछ लोगों के लिए ऐसी वाइब्रेशन भी आ रही है कि आपके पर्सन आपको काफ़ी ज़्यादा पहले तो लड़ लेते हैं, आर्ग्यूमेंट्स कर लेते हैं एंड then बहुत ही मिस करते हैं एंड फिर खुद ही मनाने की कोशिश करते हैं। ये दो तरह की वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रही हैं। अब हम चेक करते हैं फ्रेंड्स कि आगे इस कनेक्शन में क्या होने वाला है, कब तक होने वाला है एंड मीन वाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। फ्रेंड्स, आप में से कुछ लोगों को red colour, green colour, yellow colour, brown colour, ये कलर बहुत पसंद होंगे, वैसी वाइब्रेशंस आ रही हैं। एंड वहीं कुछ लोगों को झरने, हिल एरियाज बहुत पसंद होंगे, वैसी स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशंस आ रही हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स और उनके पार्टनर्स की लाइफ में आगे क्या होगा, कब तक होगा एंड मीन वाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। फ्रेंड्स, ये जो भी डिफ़िकल्ट फेज़ आप लोगों के कनेक्शन में चल रहा है, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान और डिस्टर्ब हैं। एक पर्सन को लग रहा है कि पूरा भार मेरे ही कंधों पे आ गया है और दूसरे को लग रहा है कि यार भार तो मेरे भी कंधों पे है, लेकिन बस मैं दिखा नहीं रहा या शो नहीं कर रहा हूँ या नहीं कर रही हूँ। तो ऐसी वाइब्रेशन बहुत स्ट्रांग आ रही है। मतलब परेशान आप दोनों हैं इन झगड़ों को लेकर, परेशानियों को लेकर, क्या करें क्या ना करें समझ नहीं आ रहा। बट एक पर्सन है जो अपनी परेशानियों को you know जगह जगह बता रहा है या बता रही है, लेकिन दूसरा पर्सन है जो चुपचाप बैठा है या बैठी है, ये देखने के लिए, ये समझने के लिए कि जब टाइम आएगा तो वो चीज़ें या ये चीज़ें जो डिफ़िकल्ट हैं ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएंगी। फ्रेंड्स, ऐसा भी लग रहा है कि ये जो डिफ़िकल्ट सिनारियो है, डिवाइन आपको कह रही है कि ये बस जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं 10 से 15 दिन में ओवर होने वाला है, तो आपको ओवरबर्डन होने की, परेशान होने की, स्ट्रेस स्ट्रेस्ड होने की, टेंशन में आने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। डिवाइन आपको कहना चाहती है कि अपने भाग्य, अपनी डेस्टिनी और अपने गुड कर्मास पे विश्वास रखो।
और अपने गुड कर्मास को इतना स्ट्रांग बना दो कि लाइफ में आगे जो भी हो वो अच्छा ही हो और आपकी लाइफ बेहतरीन होती चली जाए। फाइनली आप लोगों की लाइफ में एक मिरेकल होने वाला है, डिवाइन की ब्लेसिंग्स आने वाली हैं, भाग्य आपके फेवर में हो जाएगा और ये रफ साइकिल का दी एंड हो जाएगा। तो आप लोगों में रिकन्सिलेशन आ रहा है। जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, डेढ़ से तीन हफ्तों के बीच में आप में से बहुत सारे लोगों की लाइफ में अपने पर्सन के साथ ये जो नोक झोंक चल रही है, आर्ग्यूमेंट्स चल रही हैं, टेंशन है, सब ओवर हो जाएंगी एंड रिकन्सिलेशन के साथ आप लोग इस कनेक्शन को एक नया मौका देने वाले हो। आप में से कुछ लोग हो सकता है अपने पार्टनर्स के साथ you know outing पे जाएं, कहीं ट्रैवलिंग का प्रोग्राम बनाएं ताकि आप लोगों का कनेक्शन इम्प्रूव कर सके, कहीं वेकेशन पर जाएं, उसके चांसेस भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रहे हैं। अब फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए क्या गाइडेंस है तब तक। ओम नमः शिवाय। आपके लिए गाइडेंस है थ्री ऑफ वैंड्स। ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, फ्यूचर में सब कुछ अच्छा होगा, यही सोचिए और उसी को मैनिफेस्ट कीजिए, तो ऑब्वियसली सब कुछ अच्छा होगा। अगर आपका फोकस आपके रिश्ते की परेशानियों में ही बना रहेगा तो ये परेशानियों को आप अट्रैक्ट करते रहोगे और ये बढ़ती चली जाएंगी। लेकिन आपको अट्रैक्शन परेशानियों पर नहीं, प्यार पे रखना है, रिश्ते पे रखना है, इसकी ग्रोथ पे रखना है, होपफुल और कॉन्फिडेंट रहना है। देन डेफिनेटली डेढ़ से तीन हफ्ते जो कि मैंने आपको बोला वही टाइम फ्रेम यहाँ आ रहा है। हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपके लाइफ में एकदम से अनएक्सपेक्टेडली बहुत अच्छे चेंजेस आने वाले हैं, क्योंकि डेस्टिनी आप लोगों के फेवर में है। भाग्य चक्र समय का पहिया जो है करवट ले रहा है और ये रिश्ता आगे ग्रो कर रहा है। बॉटम में है सेवन ऑफ सोर्ड्स की energies. चौबीस घंटे you know अपने पर्सन की गलतियां निकालना, उनकी गलतियों के बारे में सोचना, ये सब थोड़ा सा कम करके आप इस रिश्ते की ब्यूटीफुल मोमेंट्स के बारे में सोचिए तो ऑटोमेटिकली सब बहुत जल्दी अच्छा होने लग जाएगा। Thank you so much for watching friends. Have a lovely day. May God bless you and take care.